हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम रिव्यू करने वाले हैं agaro कंपनी के पावरफुल हैमर का। हैमर आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है, तो चलिए फटाफट से इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। इसको कैरी करने के लिए शानदार बॉक्स मिल जाता है। एंड सबसे पहले इसका यूजर मैनुअल है, अगर आप इसे पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। चलिए मैं बता देता हूँ, वैसे आपको यूजर मैनुअल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सबसे पहले हम इसमें जो भी एसेसरीज मिलती हैं उनकी बात करेंगे। इसमें एक ड्रिल चक मिल जाता है। ये हैमर के साथ इसमें आप ड्रिल चक लगा के इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इस ड्रिल चक में 1.5 से 13 mm तक बिट लग जाएंगी। मैक्सिमम 13 mm का ये क्वालिटी काफ़ी शानदार है। इसको इस तरीके से इंसर्ट किया जाता है, इस स्क्रू को इस तरफ से लगाया जाता है। बट अभी हम जब प्रैक्टिकल करेंगे उसी के बाद ही हम यहाँ पर देखेंगे। कुछ बिट यहाँ पर मिल जाती हैं, देखते हैं कितनी बिट है। तीन बिट। बेसिकली हमें तीन बिट की ही ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, ten M M, eight M M and six M M. ज़्यादातर मुझे सिक्स और एट की ही ज़रूरत पड़ती है, तो ठीक है, वैसे तीन बिट सही है। और बिट की क्वालिटी भी मे बी अच्छी है। अभी प्रैक्टिकल करके हम देख लेंगे। एक यहाँ पर लेवल का मिल जाता है, इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं वो भी अभी आपको बता दूंगा। एंड ये रही शानदार एंड पावरफुल हैमर ड्रिल। इसमें एक खास फीचर दिया गया है जो कि मुझे काफ़ी पसंद है, रिवर्सिबल का। यहाँ पर देखिए, देखिए रिवर्सिबल का, यहाँ से ही आप फॉरवर्ड एंड रिवर्स कर सकते हैं। यहाँ पर डिटेल से लिखा गया है, आप पढ़ सकते हैं। 500 वाट का है ये, और यहाँ पर 20 एम एम तक यहाँ पर बिट सपोर्ट करेगा। काफ़ी शानदार और ज़बरदस्त इसकी बिल्ड क्वालिटी है। यहाँ पर आपको एक स्विच मिल जाता है, ये ड्रिल के लिए, ये हैमर के लिए। अगर आप लकड़ी या फिर लोहे का काम कर रहे हैं उस वक्त आपको ड्रिल करने के लिए यहाँ पर सेट करना होगा। और हैमर यानी कि आप पत्थर वगैरह और ऐसे हार्ड अगर इन बिट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उस वक्त आप इसको हैमर मोड पे रखेंगे। चलिए टेस्टिंग करके आपको दिखाता हूँ। एक खास चीज़ यहाँ पर कवर करना भूल गया, वो ये है कि यहाँ पर जो इसमें स्विच दिया गया है वो कंट्रोल वाला है, यानी कि आप इसको जितना दबाएंगे उतना ही यहाँ पर ये घूमेगा। स्क्रू वगैरह कसने के लिए अगर आप इसमें एक स्क्रू ड्राइवर लगाते हैं तो स्क्रू वगैरह कसने के लिए भी ये परफेक्ट रहेगा। देखिए आप देखिए, जितना मैं प्रेस करूंगा उतना ही यहाँ पर घूमेगा। ये तो रिवर्स मोड है एंड ये फॉरवर्ड मोड। देखिए जितना हम प्रेस करेंगे उतना ये घूमेगा। तो चलिए फिर फाइनल प्रैक्टिकल करते हैं इसका। एंड अगर इस प्रोडक्ट को आप लेना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर परचेज कर सकते हैं। तो चलिए प्रैक्टिकल करते हैं।
फाइनली आपने इसका परफॉर्मेंस देख लिया। अगर आप इस प्रोडक्ट को खरीदना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। प्यारा से कमेंट कर देना इस प्रोडक्ट के लिए और एक लाइक हमारे लिए। Thank you so much for watching this video.